Hello friends, how are you? I hope कि आप सभी ठीक रहेंगे। दोस्तों आज मैं आप सभी को एक सोशल मीडिया ऐड प्रोमो को डिजाइन करना सिखाऊंगा, बहुत ही सिंपल और प्रोफेशनल, जैसे कि आप सभी को स्क्रीन पे दिख रहा है। ये मैंने एक एयरपोर्ट के लिए social media ad post design किया हुआ है। तो ऐसा ही कुछ क्रिएटिव सिंपल डिजाइन करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो प्लीज़ बने रहिए इस वीडियो में स्टार्ट टू एंड तक। तो दोस्तों आपका एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि आप सभी को यहाँ पे कुछ नया क्रिएटिव डिजाइन सीखने मिले रोज़। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। हम आ गए Photoshop सीसी में। मैं जाता हूँ फाइल में और यहाँ से एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे मैं साइज रखता हूँ one zero eight zero with height से मैं सेवेंटी टू रेजोल्यूशन है, कलर मोड आर जी बी, और यहाँ फाइल नेम देता हूँ मैं प्रोमो ऐड और यहाँ से क्रिएट कर लेता हूँ। तो ये हमारा डिज़ाइन साइज आएगा। अब मैंने कुछ इमेज लिए हुए, इनका लिंक आप सबको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहले तो मैं इस इमेज को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे ला के इस तरह यहाँ पे रख लूँगा, कंट्रोल टी करूँगा और यहाँ से इस तरह मैं इसे मैनेज करूँगा, बिल्कुल सेंटर में रखूँगा, इंटर करूँगा। अब यहाँ पे मैं बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा और यहाँ से जाऊँगा सॉलिड कलर में और इसी से मैं आई ड्रॉपर से कलर पिक करूँगा, तो इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। अब मैं इन दोनों को सेलेक्ट करूँगा, कंट्रोल ई करूँगा तो ये मर्ज हो जाएंगे। अब मैं फिर से यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे इस प्रोडक्ट को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे ला के इस तरह मैं इसे बिल्कुल सेंटर में मैनेज करूँगा। अब मैं ये नीचे वाली इमेज को ऑफ करूँगा और यहाँ बैकग्राउंड पे क्लिक करूँगा और यहाँ से जाऊँगा सॉलिड कलर में और इसी से रिलेटेड मैं कोई कलर पिक करूँगा डार्क, थोड़ा सा नीचे की तरफ आऊँगा मैं इस तरह, इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा, ओके करूँगा। अब मैं इस इमेज को विजिबल कर लूँगा। तो ये डिजाइन में कुछ इस तरीका दोस्तों। अब मैं इस इमेज को सेलेक्ट करूँगा यहाँ से लेयर से और यहाँ पे मैं नॉर्मल में जाके यहाँ से मैं कोई एक इफेक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं हार्ड लाइट को सेलेक्ट करूँगा। अब मैं इसी को एक न्यू लेयर लूँगा और इस लेयर पे क्लिक करूँगा, यहाँ से जाऊँगा ब्रश में, ब्रश में जाके यहाँ से सॉफ्ट ब्रश को चूज़ कर लूँगा, इसे क्लोज कर लूँगा। अब मैं ओपन ब्रैकेट से इस ब्रश को इस तरह बड़ा कर लूँगा मैं और यहाँ पे कलर बॉक्स पे जाऊँगा और यहाँ से ये कलर पिक कर लूँगा, थोड़ा ऊपर की तरफ जाऊँगा, इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा, ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। अब मैं इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करूँगा, इसी का एक डुप्लीकेट निकालूंगा, कंट्रोल जे प्रेस करूँगा, नीचे लेयर को सिलेक्ट करूँगा, राइट क्लिक करूँगा और यहाँ से इसे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लूँगा, कंट्रोल टी करूँगा और इस पॉइंटर को यहाँ पे ला कर रख लूँगा। अगर ये पॉइंटर आपसे को यहाँ पे ना दिखे तो यहाँ पे अनचेक रहेगा, तो इसे चेक कर लीजिएगा। राइट क्लिक करूँगा और इसे फ्लिप वर्टिकल कर लूँगा इस तरह में, इंटर करूँगा। अब मैं इसी को मास्किंग करूँगा तो यहाँ पे आइकन पे क्लिक करूँगा, मास्किंग के इस वाइट बॉक्स पे क्लिक करूँगा, यहाँ से ब्रश को सिलेक्ट करूँगा जो कि ऑलरेडी मैंने सॉफ्ट ब्रश लिया हुआ है, इसे क्लोज ब्रैकेट इस तरह मैं छोटा कर लूँगा और यहाँ पे इस तरह मैं इसे इरेज कर लूँगा और यहाँ से इसकी थोड़ी सी ऑपेसिटी कम करूँगा मैं, सेवेंटी तक रखता हूँ, इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ पे एक न्यू लेयर लूँगा और यहाँ कलर बॉक्स पे जाऊँगा और इसी प्रोडक्ट से डार्क कलर पिक करूँगा, थोड़ा सा नीचे की तरफ आऊँगा, इसका कोड यहाँ पे जनरेट हो जाएगा, ओके करूँगा। अब मैं यहाँ पे दो बार क्लिक करूँगा तो ये कुछ इस तरह इफेक्ट आएगा। इसे पकड़ूंगा, इसे इस तरह मैं बेंड कर लूँगा और यहाँ पे इस तरह प्रोडक्ट के नीचे रख लूँगा मैं। थोड़ा सा मैं इसे बड़ा कर लेता हूँ, इस तरह इंटर करूँगा तो ये कुछ इस तरह एक शेडो दिखेगा। अब मैं इसी के ऊपर टॉप लेयर को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ से जाऊँगा मैं ग्रेडियंट में और यहाँ से ग्रेडियंट पिक करूँगा। तो मैंने यहाँ पे ये ग्रेडियंट कलर लिया हुआ है, ये रहा इसका कोड यहाँ पे, और यहाँ पे मैं इसकी ओपेसिटी रखा है जीरो, मैंने हंड्रेड परसेंट से कम कर लिया मैंने, इसे ओके करूँगा। अब मैं जाऊँगा यहाँ पे रेडियल को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इसे इन्वर्स कर लूँगा और यहाँ पे मैं इसे सिलेक्ट करके थोड़ा सा ऊपर की तरफ रखूँगा और यहाँ से इसका स्केलिंग थोड़ा बढ़ा लूँगा मैं इस तरह और ओके करूँगा। अब मैं इस वाइट बॉक्स पे क्लिक करूँगा, यहाँ से ब्रश को सिलेक्ट करूँगा, ब्रश को थोड़ा बड़ा करूँगा और यहाँ पे इस तरह क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कुछ इस, इस तरह इफेक्ट आ जाएगा। अब मैं इस प्रोडक्ट को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं जाऊँगा ये टूल को सिलेक्ट करूँगा, डॉज टूल को सिलेक्ट करके और यहाँ से इस तरह मैं थोड़ा सा इसे इफेक्ट दे दूँगा इस तरह मैं। अब मैं फिर से इस आइकन पे जाऊँगा और यहाँ से बॉन्ड टूल को सिलेक्ट करूँगा, ब्रश को थोड़ा सा छोटा करूँगा क्लोज ब्रैकेट से और यहाँ नीचे की तरफ थोड़ा इसे डार्क कर लूँगा मैं इस तरह। तो ये डिजाइन हमें कुछ इस तरह दिखा है दोस्तों। अब मैं जाऊँगा यहाँ पर जो कि मैंने इमेज रखा हुआ है, इस इमेज को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे ला के इस तरह इसे रख लूँगा, कंट्रोल टी करूँगा, थोड़ा सा इसे छोट बड़ा कर लूँगा, थोड़ा सा इसे रोटेट करके इसे बिल्कुल इसी के ऊपर रखूँगा और इस तरह मैं एडजस्ट कर लूँगा। अब मैं यहाँ पे टेक्स्ट लिख लूँगा, तो यहाँ पे फटाफट मैं टेक्स्ट मैनेज कर लेता हूँ। ये मैंने यहाँ पे टेक्स्ट लिया, कंट्रोल टी करके इसे बिल्कुल सेंटर में मैनेज करूँगा मैं। अब इस फॉन्ट को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इसका फॉन्ट नेम दिखा देता हूँ आप सभी को। मैंने एक ही फॉन्ट यूज़ किया है इसके अंदर, आप भी एक ही यूज़ करिएगा। इसे डबल क्लिक करूँगा, लेयर में जाऊँगा और यहाँ पे इस टेक्स्ट को क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं थोड़ा सा मैं डार्क कलर रखूँगा क्योंकि ये विजिबल नहीं हो रहा है। ओके करूँगा और यहाँ पे इसे भी सेलेक्ट करूँगा और इस कलर बॉक्स पे क्लिक करके यहाँ से कलर पिक कर लूँगा मैं, ओके करूँगा। अब यहाँ पे ओके करूँगा तो ये डिजाइन में कुछ इस तरीके है दोस्तों। अब मैं जाऊँगा यहाँ पर और यहाँ पे लेफ्ट को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इस तरह एक सर्कल ड्रॉ कर लूँगा और यहाँ पे कलर बॉक्स पे जाके इस कलर बॉक्स पे जाऊँगा और यहाँ से ये कलर को पिक कर लूँगा, ओके करूँगा, इसे क्लोज कर लूँगा और इसे इस तरह मैं यहाँ पे इसे टॉप लेयर पे रख लूँगा। अब मैं यहाँ पे ऑफर लिख लेता हूँ, तो यहाँ पे मैंने ऑफर लिख लिया, इसे थोड़ा सा मैं ऊपर की तरफ मैनेज कर लेता हूँ, इंटर करूँगा। अब मैं यहाँ पे टॉप लेयर को सिलेक्ट करूँगा, control shift alt T press करूँगा तो ये डिजाइन कंबाइंड हो जाएंगे। अब थोड़े से करेक्शन कर लेते हैं। यहाँ से जाऊँगा मैं फिल्टर में और यहाँ से जाऊँगा फिल्टर गैलरी में और यहाँ से जाऊँगा टेक्सचर में और टेक्सचर में यहाँ सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे सैंडस्टोन रखूँगा मैं, यहाँ पे टेक्सचराइज रखूँगा और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट और यहाँ पे वन रखूँगा, यहाँ पे टॉप रखूँगा और इसे ओके करूँगा। तो यहाँ पे कुछ थोड़ा सा इफेक्ट आ जाएगा। यहाँ पे ये देखिए, कंट्रोल जे करके मैं डिज़ाइन बताऊँगा। तो फाइनली दोस्तों ये डिज़ाइन हमारा रेडी होगा एयरपॉड्स के लिए। तो दोस्तों ये डिज़ाइन आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।